आप सभी का स्वागत है, मैं अनुज कुमार। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि ऑल इंडिया कोटा 15 परसेंट का स्ट्रे राउंड काउंसलिंग स्टार्ट होने वाला है। मतलब प्रॉपर इसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है, चार जनवरी से स्टार्ट होगा छः जनवरी तक। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे मैसेज किया कि भैया बताने के लिए MOPUP ROUND में इन सभी कॉलेज का कितना कट ऑफ रहा। तो आप सभी को बताने वाला हूँ कट ऑफ प्रत्येक कैटेगरी के बारे में। तो शुरू करते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले आप सभी को बता दूं MOPUP ROUND का कट ऑफ, उसके बाद आप सभी को बताऊं कि स्ट्रे राउंड में क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है प्रत्येक कैटेगरी में। तो शुरू करते हैं। यहाँ पे देखें जनरल कैटेगरी में ऑल इंडिया रैंक 9124 रहा, जिसका मार्क्स था नीट का 628, जम्मू में इनको कॉलेज मिला। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 9799 रहा, जिसका मार्क्स था 626, इनको भी जम्मू, जम्मू में कॉलेज अलॉटमेंट किया गया। ओबीसी कैटेगरी का बात करते हैं तो 10,243 रहा रैंक और मार्क्स रहा 625, इनको भी जम्मू में कॉलेज अलॉटमेंट किया गया। एससी कैटेगरी का बात करते हैं तो 61,155 ऑल इंडिया रैंक रहा, जिनका नीट मार्क्स रहा 533, इनको भी जम्मू कॉलेज अलॉटमेंट किया गया। अब बात करते हैं एसटी कैटेगरी में, तो एसटी कैटेगरी में 78,913 नीट ऑल इंडिया रैंक रहा, 50 मार्क्स पे जम्मू इनको भी मिला। उसके बाद अगर आप सभी किसी भी कैटेगरी में पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करते हैं तो आप सभी यह देख लें, मैंने उसका भी proper NEET all India rank और मार्क्स और कॉलेज मैंने बता दिया है। अब मैं स्ट्रे राउंड के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता देता हूं। तो देखिए यहाँ पे जनरल कैटेगरी का एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है 9,900 टू 10,000 तक, इसी का अराउंड रह सकता है मोस्ट प्रोबेबिलिटी। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 9,900 to 10,300, OBC category 11,000 to 11,500, SC category 67,500 to 68,000 और एसटी कैटेगरी 85,000 टू 86,000 के बीच में रहने वाला है। मैं आप सभी को बीएचयू ओपन कटऑफ बताने वाला हूं और एएमयू ओपन कटऑफ बताने वाला हूं। मैं सभी को बता दूंगा ताकि एस्ट्रे राउंड के लिए आप सभी को पता चल जाए कि मॉपअप में क्या था और एस्ट्रे में क्या रहने वाला है। तो देखें NEET all India rank second round और MOPUP ROUND के लिए ऑल इंडिया रैंक मैंने प्रॉपर लिख दिया है। एएमयू का भी देख लें, AMU open cut off general category second round 4667 रहा और general category mop up round 5075 रहा। ये रहा MOPUP ROUND में। अब एक्स्ट्रा में अंदाजा लगा सकते हैं क्या रह सकता है। अब बात करते हैं Maharashtra और BCECE के बारे में, लेकिन
पहले आप सभी को बता दूं कि अगर आप सभी MHT CET का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी Unacademy ज्वाइन कर ले। Unacademy free marathon classes start किया है प्रत्येक संडे को, तो कल ये क्लास होगी। अगर आप सब पीसीएम के स्टूडेंट्स हैं या पीसीएमबी के स्टूडेंट्स हैं या पीसीबी के स्टूडेंट्स हैं, आप सभी क्लास अटेंड जरूर करें। आप सभी देखें यहाँ पे Top Educators आप सभी को पढ़ाएंगे।
तो आप सभी ज्वाइन करें। कैसे ज्वाइन करना है मैं आप सभी को बता देता हूं। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करें एंड ज्वाइन करें। कल क्लास स्टार्ट होंगे, आप लिंक पे क्लिक करके टाइमिंग पता कर सकते हैं, वहां पे टाइम टाइमिंग दिया हुआ है। और एक बात और बता दूं, अगर आप सभी को क्लासेस अच्छा लगे, ये मैराथन क्लासेस जो फ्री है प्रत्येक संडे को होगा। आप सभी चाहते हैं Subscription पैक लेना, आप सभी ले सकते हैं। ट्वेल्व मंथ का भी पैक है और सिक्स मंथ का भी है। आप सभी जब पैक लेते हैं तो SMARTNAUKRI जो प्रोमो कोड है अप्लाई करेंगे तो आप सभी को टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। आप सभी या तो वन टाइम पेमेंट करें या आप सभी पर मंथ भी पेमेंट कर सकते हैं। इसमें नो कॉस्ट ईएमआई है, एक भी पैसा आप सभी को नहीं लगेंगे ईएमआई। आप सभी आज ही ज्वाइन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। न्यू बैच जो है प्रत्येक मंडे को स्टार्ट होता है।
तो कल संडे है और कल आप सभी क्लास ज्वाइन करें। अगर पीसीएम के स्टूडेंट्स है, पीसीबी के स्टूडेंट्स है तब ज्वाइन करें और देखें, आप सभी क्लास अटेंड करें, आप सभी को फ्री क्लास दिए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए नेक्स्ट अपडेट्स आप सभी को देता हूं। अब बात करते हैं Maharashtra स्टेट के बारे में। तो फ्रेंड आप सबको बता दूं कि Maharashtra स्टेट से बिलोंग करते हैं तो MOPUP ROUND सेकेंड राउंड का, MOPUP सेकेंड राउंड का प्रॉपर आप सभी के लिए SELECTION LIST जारी कर दिया गया है। तो आप सभी मुझे बताएं कि आप सभी को MOPUP सेकेंड राउंड में कौन सा कॉलेज अलॉटमेंट किया गया है। अगर आप सभी ने अभी नहीं, अभी तक नहीं देखा है तो जाकर जरूर देखें। हालांकि आप सभी ने देख लिया होगा, तो मुझे बताएं कमेंट में आपको कौन सा कॉलेज अलॉटमेंट किया गया है। अब बात करते हैं BCECE बिहार। तो फ्रेंड आप सबको बता दूं कि MOPUP राउंड के लिए वैकेंट सीट जारी कर दिया गया है प्रत्येक कॉलेज के बारे में। तो देखें कि किस कॉलेज में आपके कैटेगरी में कितने वैकेंट सीट्स हैं। और आप सबको बता दूं कि टोटल यूआर कैटेगरी में 24 सीट अभी भी खाली है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 7 सीट, एससी कैटेगरी में 6 सीट्स, एसटी कैटेगरी में 2 सीट, ईबीसी कैटेगरी में 6 सीट, बीसी कैटेगरी में 14 सीट, आरसीजी कैटेगरी में 1 सीट। टोटल अभी भी MOPUP राउंड में 60 सीट खाली है और डिसेबिलिटी कोटा में 70 सीट्स, 17 सीट्स अभी भी खाली है। और डेंटल का बात करते हैं तो अभी भी डेंटल में टोटल 25 सीट खाली है और वेटनरी में अभी भी 43 सीट खाली है। तो आप सभी ज़रूर इसमें रजिस्ट्रेशन तो आप सभी ने कर ही दिया होगा, तो पार्टिसिपेट लें, आप सभी को कॉलेज मिल जाएगा। अभी के लिए इतना ही। आपका कोई भी डाउट हो तो मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching video.